जय हिंद जय भारत दोस्तों, कैसे हो आप सब? मैं आशा करता हूं कि आप सब अभी बढ़िया ही होंगे। तो आज का जो हमारा बेसिकली टॉपिक है वो क्या है, आप यहाँ पर आसानी से देखिए। अगर आप आसानी से देखिएगा तो आपको दिख रहा होगा दीप्त वस्तु, ठीक है, यानी यहाँ पर लिखा क्या हुआ है, दीप्त वस्तुएं। जी हाँ, दीप्त वस्तु नहीं, दीप्त वस्तुएं। और इसके बाद यहाँ पर लिखा हुआ है अदीप्त वस्तुएं, ठीक है। और इसके बाद है प्रकाश के स्रोत, और इसके बाद है पारदर्शी जिसे हम कहते हैं Transparent, और इसके बाद है पारभासी जिसे हम कहते हैं ट्रांसलूसेंट, और इसके बाद है अपारदर्शी जिसे हम कहते हैं ओपैक्यू इंग्लिश में, ठीक है, और छाया जिसे हम कहते क्या है, साधव। ये सब क्या है आपको आज के इस video में क्लियर हो जाएगा। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि दीप्त वस्तुएं किसे कहते हैं, क्या होता है, या अगर आपसे पूछ दिया जाए कि अदीप्त वस्तुएं क्या होता है, किसे कहते हैं, इससे आप क्या समझते हैं, कुछ भी पूछ दिया जाए तो बस आपको वही लिखना है जो आपको यहाँ पर मैं बताऊंगा। अगर ये सब चीज़ें में से अगर आपको कुछ भी पूछ दिया जाए तो आपको वही लिखना है जो आपको यहाँ पर मैं बताऊंगा। यानी क्या-क्या चीज़ें आपसे पूछ दिया जाएगा, आप यहाँ पर ध्यान दीजिए। तो आपसे पूछ दिया जाएगा कि दीप्त वस्तुएं किसे कहते हैं, क्या होता है दीप्त वस्तुएं, इससे आप क्या समझते हैं, इसका परिभाषा क्या होता है। तो बस आपको वही लिखना है जो मैं आज के इस video में क्लियर करूंगा। तो आज के इस video में ये सब चीज़ें हम जानेंगे। अगर आपको ये सब चीज़ें में से अगर आपको कोई भी चीज़ आता है तो आप इस video के नीचे ज़रूर लिखेगा। ओके, तो बढ़ते हैं video की ओर और, और समझते हैं बारी-बारी से एक-एक चीज़ को और एक-एक बात को, ठीक है। तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिएगा, अब हम समझने क्या वाले हैं। तो यहाँ पर आप इजीली समझेंगे तो आपको बहुत ही बारीकी से दिख क्या रहा होगा, दीप्त वस्तुएं। ओहो, क्या दिख रहा है आपको? दीप्त वस्तुएं, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं ब्राइट ऑब्जेक्ट्स। ओके, तो अगर आपसे पूछ दिया जाए व्हाट इज ब्राइट ऑब्जेक्ट, तो ये क्या है, तो आप इजीली यहाँ पर परिभाषा लिख दीजिएगा। आपको दिख क्या रहा होगा कि जो वस्तु स्वयं यानी खुद, ठीक है, प्रकाश उत्सर्जित, उत्सर्जित कहने का मतलब निकालना, जो वस्तु स्वयं यानी खुद प्रकाश निकालते हैं तो उन्हें हम क्या कहते हैं, दीप्त वस्तुएं कहते हैं। ओके, जैसे आप अगर आप समझेंगे तो आसानी से आपको मिल जाएगा सूर्य, तारे, जुगनू, विद्युत बल्ब।
ये सब क्या है, ये खुद और खुद यानी स्वयं प्रकाश निकालते हैं। तो यहाँ पर आप इजीली समझ गए होंगे कि दीप्त वस्तुएं किसे कहते हैं, यानी जो खुद प्रकाश निकालते हैं, जैसे सूर्य, तारे, जुगनू, विद्युत बल्ब। ओके, तो ये सब चीज़ें आप बहुत ही बारीकी से समझ चुके होंगे। अब बढ़ते हैं आगे की ओर और समझते हैं अदीप्त वस्तुएं। अगर आपको दीप्त वस्तुएं आ गई हो तो अदीप्त वस्तुएं कुछ नहीं है। तो यहाँ पर आपको बहुत ही बारीकी से दिख रहा होगा अदीप्त वस्तुएं, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं डार्क ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, तो डार्क हमारा हो गया अदीप्त का और वस्तुएं का हो गया ऑब्जेक्ट्स। ठीक है, तो इसका जो परिभाषा है ना वो यहाँ पर इजीली आपको मिल जाएगा। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोक रोक कर आप लिखने का प्रयास कीजिएगा। ठीक है, तो यहाँ पर आपको दिख गया रहा है कि जो वस्तु, जी हाँ, जो वस्तु प्रकाश उत्सर्जित नहीं करती है उन्हें हम कहते हैं अदीप्त वस्तुएं। यहाँ पर देख सकते हैं, जैसे में हमारा आ जाता है पत्थर, कुर्सी, मेज आदि। कहने का मतलब जैसे कलम, कुर्सी, कलम, कॉपी, ये सब क्या है, ये सब क्या प्रकाश उत्पन्न करते हैं? नहीं उत्पन्न करते हैं। ठीक है, तो आप ऐसे भी समझ सकते हैं। ठीक है, और हमारा आ जाता है ईंट भी क्या है, ये भी आपको प्रकाश उत्सर्जित नहीं करता है। ठीक है, तो ये सब चीज़ें हैं जो कि आप इजीली समझ सकते हैं। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो वीडियो को रोकिए और आसानी से लिखने का प्रयास कीजिए। ओके, अब अब हम समझते हैं आगे की बातें, वो क्या है आप यहाँ पर समझिए। तो आगे की जो हमारा बात आ जाता है वो आ जाता है प्रकाश के स्रोत। प्रकाश के स्रोत आखिर है क्या? तो मैं आपको बता दूं कि प्रकाश के स्रोत हम किसे कहते हैं। तो आप यहाँ पर परिभाषा लिखिएगा कि वह वस्तु जिससे प्रकाश निकलता है वो आपको क्या कहलाता है, प्रकाश का स्रोत यहाँ पर कहलाता है। तो प्रकाश के स्रोत हम किसे कहते हैं, वह वस्तु जिससे प्रकाश निकलता है, यानी जिस जिस चीज़ से प्रकाश निकलता है उसे हम क्या कहेंगे, प्रकाश के स्रोत कहेंगे। तो यहाँ पर आप आसानी से हमारा जो प्रकाश का जो प्रकार आ जाता है, प्रकाश के स्रोत का जो हमारा प्रकार आ जाता है वो हमारा दो किस्म का यहाँ पर आ जाता है। वो क्या क्या है आप यहाँ पर देखिए। अगर आप आसानी से देखिएगा तो आपको दिख रहा होगा यहाँ पर प्राकृतिक स्रोत। जी हाँ, क्या आपको दिख रहा है प्राकृतिक स्रोत, जिसे यहाँ पर देख सकते हैं मैंने लिख के रखा है सूर्य, तारे और जुगनू। और इसके बाद मैंने लिख के रखा है मानव निर्मित स्रोत, जिसको मैं आप देख सकते हैं विद्युत बल्ब लिखा हुआ होगा और टॉर्च, और इसके बाद मोमबत्ती। अब ये सब चीज़ें क्या हैं, तो यहाँ पर आप ध्यान दीजिए, लिखा क्या हुआ है कि प्राकृतिक स्रोत, यानी आप देखिएगा तो प्राकृतिक स्रोत हम अब किसे कहते हैं, तो आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, प्राकृतिक स्रोत हम उसे कहते हैं जिस जिसको किसी ने नहीं बनाया।
तो आपसे अगर पूछ दिया जाए कि प्राकृतिक स्रोत प्रकाश के किसको कहते हैं, तो सूर्य को कहते हैं, तारे को कहते हैं, जुगनू को यहाँ पर हम कहते हैं। क्यों? क्योंकि इनको किसी ने नहीं बनाया, ठीक है। तो प्राकृतिक अगर आपसे पूछ दिया जाए तो जिसको किसी ने नहीं बनाया, ठीक है। तो प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत क्या क्या हैं, तो आप इजीली बता सकते हैं। हमारा आ जाता है सूर्य और तारे और जुगनू इत्यादि, ठीक है। अब हम बढ़ते हैं यहाँ पर आगे, और यहाँ पर लिखा हुआ है मानव निर्मित स्रोत, यानी प्रकाश के मानव निर्मित स्रोत क्या क्या है, सॉरी, प्रकाश के स्रोत में हमारा आ जाता है एक और मानव निर्मित स्रोत, यानी मानव द्वारा बनाया गया प्रकाश, जो जो मानव द्वारा बनाया गया हो प्रकाश उत्सर्जित करने वाला मशीन यंत्र आपको क्या क्या है आप यहाँ पर देख सकते हैं। तो मानव निर्मित हमारा जो स्रोत आ जाता है वो आ जाता है विद्युत बल्ब, क्योंकि विद्युत बल्ब को मनुष्य ही बनाता है, ठीक है। तो आप ऐसे भी समझ पाएंगे। और इसके बाद हमारा आ जाता है टॉर्च और मोमबत्ती। ये सब को कौन बनाते हैं, तो ये सब को मनुष्य ही बनाते हैं, इसलिए हम इसको क्या कहें, मानव निर्मित स्रोत, या हम कह सकते हैं संश्लेषित स्रोत यहाँ पर कह सकते हैं। तो यहाँ पर आप इजीली समझ गए हैं कि प्रकाश के प्राकृतिक स्रोत हम सूर्य, तारे और जुगनू को कहते हैं, और प्रकाश के मानव निर्मित स्रोत हमारा आ जाता है विद्युत बल्ब, टॉर्च, मोमबत्ती। तो ये सब चीज़ें आप बिल्कुल आसानी से समझ गए होंगे। अगर आप इस, इस, इन सब को अगर आप लिखना चाहते हैं तो video को रोकिए और आसानी से लिखने का प्रयास कीजिए, ठीक है। अब यहाँ पर ओहो, तो आप यहाँ पर लिख लीजिए, ठीक है। तो बढ़ते हैं अब हम आगे की ओर। तो आगे की ओर में हमारा जो अगला पॉइंट आ जाता है वो आ जाता है पारदर्शी। जी हाँ, हमारा क्या आ जाता है पारदर्शी। और आप यहाँ पर ध्यान दीजिए, अब हम आपको बताने के वाले हैं पारदर्शी। तो हमारा जो यहाँ पर पारदर्शी है, अब ये क्या है, तो आप देखेंगे तो पारदर्शी यहाँ पर लिखा हुआ है और इसके बगल में लिखा क्या हुआ है Transparent, ओके। और यहाँ पर लिखा हुआ है परिभाषा में, वो क्या है यहाँ पर समझिए। तो यहाँ पर आप आसानी से देखेंगे तो आपको ऐसी वस्तुएं जिससे, जिसमें से, जी हाँ, जिसमें से प्रकाश पूरी तरह पारित होती है यानी पार होती है, उसे हम क्या कहते हैं पारदर्शी यहाँ पर यानी Transparent कहलाती है। यानी ऐसी वस्तुएं जिसमें से प्रकाश पूरी तरह पारित यानी पार होती है उसे हम क्या कहेंगे पारदर्शी कहेंगे यानी कहलाता है, ठीक है। यहाँ पर आप समझने का प्रयास कीजिए कि यार पारदर्शी हम किसको कहेंगे। तो यहाँ पर कोई वस्तु रखा गया है, ठीक है, कोई वस्तु यहाँ पर है और यहाँ से हम जैसे ही सूर्य के किरणें देंगे ठीक है, सूर्य की किरणें हम जैसे ही देंगे तो ये पूरी तरह क्या हो जाएगा, यहाँ पर पार हो जाएगा। तो अगर आपको पार हो जाएगा तो यहाँ पर जो वस्तु आएगा वो क्या कहलाएगा, यहाँ पर पारदर्शी वस्तु ये कहलाएगा। यानी जिसमें प्रकाश पूरी तरह आर पार हो जाए वो आपको क्या कहलाता है, पारदर्शी यहाँ पर कहलाता है। ओके, तो अब हम बढ़ते हैं आगे की ओर। अगर आपको पारदर्शी आ गया हो तो आप इस वीडियो के नीचे ज़रूर लिखिएगा, ठीक है। तो आगे हमारा आ जाता है पारभासी, जिसे हम कहते हैं ट्रांसलूसेंट। तो यहाँ पर ट्रांस, यहाँ पर एस छूट चुकी है, छूट चुका है, तो आप यहाँ पर समझिएगा। ट्रांसलूसेंट जिसे हम कहते हैं पारभासी हिंदी में, और हमारा जो इसका परिभाषा आ जाता है वो क्या है, डिफिनेशन क्या है, वो आप यहाँ पर समझिए। तो यहाँ पर आपको परिभाषा मिल जाएगा कि ऐसी वस्तुएं जिसमें से कुछ ही प्रकाश पारित होती है, पारित यानी पार होती है, एवं वस्तुएं स्पष्ट यानी साफ दिखाई नहीं देती है, तो आपको पारभासी कहलाती है, जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में ट्रांसलूसेंट। कहने का मतलब ये कि यहाँ पर कोई वस्तु है और यहाँ से कोई हम प्रकाश पार करते हैं तो आपको पार तो होता है पर थोड़ा थोड़ा पार होता है, और इस तरह की कोई भी वस्तु आपको साफा साफा यानी क्लियर दिख नहीं, यानी स्पष्ट आपको नहीं दिखता है, तो वो आपको क्या कहलाएगा, पारभासी यहाँ पर कहलाएगा। यानी यहाँ की जो वस्तु हो जाएगी वो क्या कहलाएगी, ये आपको पारभासी वस्तुएं कहलाएगी। तो यहाँ पर पारभासी का एग्जाम परिभाषा आप समझ जाएंगे कि आपको आसानी से दिख क्या रहा है कि ऐसी वस्तुएं, आप ज़रा सा इसको क्लियर कर दे रहे हैं और आप देखिए, तो यहाँ पर है कि ऐसी वस्तुएं जिसमें से कुछ ही यानी थोड़ा ही प्रकाश पारित होती है यानी पार होती है एवं वस्तुएं स्पष्ट दिखाई नहीं देती है, तो हम क्या कहेंगे, पारभासी यहाँ पर कहेंगे यानी कहलाती है। ओके, तो ये सब आप इजीली यहाँ पर समझ सकते हैं, ठीक है। तो जैसे आप समझेंगे तो घिसा हुआ कांच जो हमारा होता है ना, गाड़ी का जो कांच शीशा होता है वो घिसा हुआ रहेगा तो उसमें थोड़ा थोड़ा प्रकाश की किरणें पार होंगे और धुंधला भी दिखाई पड़ेंगे। और जैसे आप कागज़ में तेल लगा होगा तो आप प्रकाश के सामने रखेंगे तो उसमें थोड़ा थोड़ा प्रकाश पार होगा, तो वो हमारा वो वस्तु क्या है हमारा, वो आपको पारभासी वस्तु है। ओके, तो इस तरह से आप समझ सकते हैं। और इसके बाद हम समझते हैं आगे की चीज़ें। तो क्या आप इसको लिख चुके हैं? अगर आप इसको लिख लिए हैं तो ठीक है, और नहीं तो आप वीडियो को रोककर लिख सकते हैं। और इसके बाद हमारा आ जाता है अपारदर्शी, जिसे हम इंग्लिश में कहते हैं ओपैक्यू। जी हाँ, अपारदर्शी जिसे हम कहते हैं इंग्लिश में ओपैक्यू, यहाँ पर देख सकते हैं। तो इसका जो डिफिनेशन है वो क्या है, यहाँ पर देखिए।
वो आसान है। यहाँ पर देख सकते हैं कि ऐसी वस्तुएं जो प्रकाश को पारित नहीं होने देती है, यानी वो पार नहीं होने देता है, पूरा ही पूरा छेक लेता है, यानी टेक लेता है, एवं दूसरी ओर की वस्तु दिखाई नहीं पड़ती है, अपारदर्शी यानी ओपैक्यू कहलाती है। गाइज यहाँ पर अगर आपसे पूछ दिया जाए कि अपारदर्शी क्या है, अपारदर्शी से आप क्या समझते हैं, अपारदर्शी किसे कहते हैं, तो आप ये परिभाषा लिख दीजिए, आपको ना यहाँ पर नंबर मिल जाएगा। यहाँ पर आप देखिएगा तो ऐसी वस्तुएं जो प्रकाश को पारित नहीं होने देती है, जैसे आप समझेंगे तो हमारा एक समझने का आसान सा एक बात है, हमारा जाता है दीवार। क्या हम दीवार में जैसे ही प्रकाश की किरणें पार करते हैं तो क्या वो पार हो जाता है? नहीं पार होता है। तो हमारा दीवार क्या है? अपारदर्शी है, ठीक है। तो अपारदर्शी आप बहुत ही आसानी से समझ गए होंगे, ठीक है। बढ़ते हैं आगे की ओर। अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो यार video को रोको और लिखो यार, ठीक है। और इसके बाद हम समझते हैं कि छाया, व्हाट इज साधव। जी हाँ, अब हम समझते हैं कि छाया क्या है, छाया किसे कहते हैं। तो व्हाट इज छाया, व्हाट इज छाया नहीं, व्हाट इज साधव, ठीक है। और यहाँ पर आप देखेंगे तो आपका परिभाषा में लिखा क्या हुआ है कि वह क्षेत्र, वह क्षेत्र कहने का मतलब वह जगह, वह स्थान जहाँ प्रकाश की किरणें नहीं पहुँचती है, छाया कहलाती है, यानी छाया हम वहाँ पर कहेंगे। जैसे यहाँ पर कोई जगह है और यहाँ पर कोई प्रकाश की किरणें यहाँ पर नहीं गया तो आपको अंधेरा ही नहीं रहेगा, तो अंधेरा को ही हम क्या कहेंगे, छाया कहेंगे। ओके, तो यहाँ पर परिभाषा में देख सकते हैं वह क्षेत्र जहाँ प्रकाश की किरणें नहीं पहुँचती है तो आपको छाया कहलाती है, ठीक है। तो अगर आप इसको लिखना चाहते हैं तो आप समझ ही रहे हैं। अब इसके बाद जैसे आप एग्जाम्पल में भी समझ सकते हैं, यहाँ पर लिखा क्या हुआ है कि जैसे पेड़ के पत्तों द्वारा सूर्य की किरणों की बनी छाया, जैसे हमारा जो पेड़ होता है, जैसे ही पेड़ पर सूर्य की किरणें पड़ती है तो क्या होता है कि वहाँ पर जो हमारा सूर्य की जो किरण होता है अच्छा से नहीं दिख पड़ता है, यानी अंधेरा टाइप का हो जाता है, तो वही अंधेरा आपको क्या है, छाया है, ठीक है। तो यहाँ पर आप इजीली समझ सकते हैं। अब हमारा जो छाया का जो प्रकार हो जाता है ना, वो मुख्यतः खास हमारे दो ही होते हैं। यहाँ पर देख सकते हैं लिखा क्या हुआ है, यहाँ पर देखिए तो यहाँ पर आपको दिख रहा होगा छाया कितने प्रकार का होता है। तो यहाँ पर उत्तर में देख सकते हैं छाया मूलतः दो प्रकार के होते हैं। हमारा एक आ जाता है प्रछाया और एक आ जाता है हमारा उपछाया। तो आज के इस video में इतना ही, video काफ़ी लंबी हो चुकी है, तो आज के इस video में इतना ही। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें आप आसानी से ख्याल रखिएगा।
तो अगर आपको यहाँ तक की बातें में अगर आपको कोई भी चीज़ का डाउट रह गया हो तो आप इस video के नीचे लिखना। और गाइज अगर आपको video समझ आ गई हो तो यार देना है तो एक प्यारा सा सब्सक्राइब कर देना। मिलता है आपका भाई एक और नए दिन नए video के साथ, तब तक के लिए बने रहना और जुड़े रहना। और कोई दिक्कत हो तो यार नीचे ज़रूर लिखना, ठीक है। तो bye bye, take care, best of luck, बने रहें, जुड़े रहें।